दिली के साकेत कोट में एक याचिका दाखिल की गई है जिसमें कुतुम मिनार परिसर में बनी कुवत उल इसलाम मस्जित पर दावा ठोका गया है याजका में कहा गया है कि इस मस्जिद को 27 हिंदू और जैन मंदिरों को तोड़ कर बनाया गया था और इसको साबित करने के लिए इतिहास में परियास्त सबूत है लिहाजा इस मस्जिद में तोड़े गए मंदिरों को दोबारा साफित करने और वहाँ पर विधी विधान से 27 देवी देवताओं की पूजा करने का अधिकार दिया जाए वकील हरिसंकर जैन की तरफ से दाखिल इस याजिका पर दिल्ली के साकेत कोट में करीब एक घंटे की सुनवाई हुई सिविल जैन ने कहा कि याजिका पेहद लंबी है इसलिए इस याजिका और उसमें दिये गए तक्ष्यों को गहराई से अध्यन करने की जरूरत है कोट ने इस मामले में अगली सुनवाई के लिए 24 दिसंबर तारीक तै कर दी है